उपस्थित मेरे धर्म प्रेमी बंधुओं, मेरी माताओं तथा मेरी बहनों, आप सभी का प्रातः काल की इस धर्म सभा में तथा हमारी दिव्यता और भव्यता को उजागर करने में समर्थ अद्भुत दिव्य कथा महावीर कथा में हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सभी के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना करता हूँ। उन्हें हम अपने सौभाग्य की सराहना करें कि मनुष्य जन्म पाना सार्थक हो गया, उत्तम कुल पाना भी सार्थक हो गया। इन दोनों बलबूतों पर हमको ये जो धर्म का वातावरण मिला है, जिन शासन की जो व्यवस्थाएं मिली हैं, जिन शासन के माध्यम से पंच परमेष्टि परमात्मा की अद्भुत ऊर्जा के साथ आत्मीय संबंध बनाने का जो सौभाग्य प्राप्त हुआ है, वो वास्तव में अद्भुत है। जब ये भाव गहराई में उतरते हैं तो हम परमात्मा से गहराई से जुड़ते चले जाते हैं। ये जुड़ाव जो है, ये अशुभ कर्मों का क्षय कर सकती है। इस जुड़ाव में इतना सामर्थ्य है, इस लगन में इतनी शक्ति है, इस भक्ति में इतनी ताकत है कि हम अपने आत्मदर्पण में परमात्मा के स्वरूप को निहार सकते हैं। भक्ति जितनी बढ़ती जाती है, ये हमारा आत्मा का दर्पण उतना ही निर्मल होता जाता है।
आत्मदर्पण पर कषाय और विषयों के माध्यम से जो धूल जम गई है, उस धूल को हटाने का सामर्थ्य भक्ति के अंदर है, धर्म ध्यान के अंदर है, कथा श्रवण के अंदर है, सत्संग के अंदर है। इसलिए आपको रोज बुलाते हैं। और जिनमें स्वयं को जानने का और परम पिता परमात्मा प्रभु महावीर की अमृतमयी भव्यता का अनुभव करने का भाव है जिनमें, वो जरूर आते हैं। कुछ यहाँ आते हैं, कुछ स्क्रीन पर आते हैं जो दूर बैठे हैं। माध्यम चाहे कोई हो, किसी भी माध्यम से हम प्रभु से जुड़े। कथा सुनते सुनते पता नहीं कितनी बार बोध का दिया जलता है, बोध का दीपक जलता है, लेकिन यहां से उतरती फिर बुझ जाता है। ये तो बहुत अच्छी बात है कि फिर जलाने आ जाते हो। कई लोग तो इतने परेशान हो जाते, आना ही छोड़ देते, मैं नहीं यार, ये तो बार बार बुझ जावे। ये जो वीर कथा है, महावीर कथा है, ये हम सभी को दीप बनने की कथा है, दीप को प्रज्वलित करने की कथा है, बोध का दिया जलाने की कथा है। अंधियारे में ये एक लाइटिंग है, अंधियारे में एक लाइट है, ये प्रकाश स्तंभ है। ये इस प्रकाश स्तंभ का, लाइट टावर्स का जितना भी हम इस्तेमाल रास्ता देखने में करेंगे उतना अच्छा रहेगा। तो कल आप लोग सुन रहे थे कि कभी-कभी सोचता हूं, ख्याल आते हैं कि मेरे प्रभु महावीर की आत्मा जहां उतरने वाली है वो आंगन कितना गजब का रहा होगा, और उसकी एक झलक आपने कल देखी भी होगी।
आपने कल राजा सिद्धार्थ का विवाह से पहले का करेक्टर और त्रिशला राजकुमारी का महारानी बनने से पहले का जो करेक्टर महावीर कथा के माध्यम से सुना भी होगा। वास्तव में महापुरुष जब किसी गोद का चयन करते होंगे कि मुझे कहाँ जाना है, किसकी कुक्षी में जाना है, किसके उदर में जाना है, या कोई भगवान का माता पिता बनने का जो सामर्थ्य लेकर के पैदा हुआ है तो उसकी झलक मिलने लगती है। कल की कथा से आप लोगों ने क्या महसूस किया मैं कह नहीं सकता, लेकिन एक बात वहाँ बड़ी कॉमन है, अगर आपने गौर किया होगा। जब राजा चेटक ने अपने पाँच बुजुर्ग अनुभवियों को गुप्त वेश में, गुप्तचर की भूमिका में, उन्हें गुप्तचर कहते हैं, जासूस भी कहते हैं, गुप्तचर भी कहते हैं, कि वेश बदलकर, अपनी पहचान बदलकर राजा सिद्धार्थ उसके व्यक्तित्व को, उसकी जीवन शैली को रीड करना है, उसकी जीवन शैली का अध्ययन करना है, उसके लाइफ स्टाइल को चेक करना है। और ये अनुभवियों का अनुभव है। वो अपनी प्यारी बहन त्रिशला का हाथ किसी ऐसे हाथ में देना चाहता था जो हाथ उस हाथ के काबिल हो।
वैसे तो त्रिशला अपने होने वाले नाथ को पहचान चुकी है एक ही घटना से, लेकिन एक भाई का हृदय ऐसा है कि वो पूरी तरह संतुष्ट होना चाहता है। और जब उन गुप्तचरों ने पांच थे, पांच तरीके का एग्जामिन किया है, पांचों ने सबकी ड्यूटी तुम्हें ये देखना, तुम्हें ये देखना, तुम्हें ये देखना, तुम्हें ये देखना, तुम्हें ये देखना है, और शायद उन पांच पक्षों के अंदर जीवन का एक खाका निकल करके आ गया कि बंदा अंदर से कैसा है। उस व्यक्ति, उस व्यक्ति के व्यक्तित्व को जो इतना चमत्कृत करने वाला है, आकर्षित करने वाला है, तो उसकी वजह क्या है? तो पहले ने कहा कि राजा सिद्धार्थ वास्तव में एक सूरवीर युवक है और उनकी सूरवीरता पर कोई संदेह नहीं कर सकता। दूसरे ने कहा जितनी सूरवीरता है उतनी ही मात्रा में उनके अंदर करुणा भी है। ये देखो संतुलन देखिए आप, जितनी शूरवीरता उतनी ही करुणा, उतनी ही दया, उतनी ही क्षमा। एक प्रजा में प्रजा का दिल टटोलने ने, टटोलने में लग गया। बात ही बात में पूछता था तुम्हारे राजा कैसे हैं, तो जो भी एक बार नाम ले ले प्रजा के सामने, अरे वो तो बखानी करने लग जाता कि जी हमने ऐसा राजा ही नहीं देखा। प्रजा वत्सल हमारे दुख दर्द को इतनी दूर बैठे हुए भी अनुभव करता है। एक ने तो यहां तक बोला कि हम अपने घर में किसी अनजानी बीमारी से पीड़ित थे, तो रात के 12 बजे राजा सिद्धार्थ हमारे घर आ गए, दरवाजा खटखटाया कि रात के 12 बजे कौन आया, तो देखा तो राजा सिद्धार्थ। कहा कि इस घर से जो तरंगे मेरे दिल तक पहुंची हैं किसी की दर्द की पहुंची हैं। होए राम, इस घर में, उस महल में कितनी दूरियां हैं, लेकिन यहां कोई दर्द में कराया है तो इस कराने की जो स्पंदना होती है वो महलों तक पहुंच गई। और ये बात बतला देता हूं कि जितना आदमी संवेदनशील होगा ना, तो संवेदनशील व्यक्ति को दर्द बताने की जरूरत नहीं होती, बिना बताए महसूस कर लेता है। इसको संवेदनशील। इसलिए मैं तो एक बात कहता हूं कि अध्ययनशील बेशक मत बनो, लेकिन संवेदनशील अवश्य बनो। और आज के जमाने में उल्टा है, आदमी जितना पढ़ने लिखने लग गया, जितना अध्ययनशील हो गया, उतनी ही संवेदना मर गई। मैं पढ़ने के खिलाफ नहीं, मैं अध्ययन के खिलाफ नहीं, पर लेकिन उस अध्ययन के खिलाफ हूं जो आपको संवेदनहीन बना दे, किसी के दर्द को महसूस करने ही ना दे। वो अध्ययन भी व्यर्थ है जो तुम्हें स्वार्थी बना दे, मतलब परस्त बना दे। प्रजा वत्सल, ये बात सुनी तो उस बुजुर्ग की आंख खुली की खुली रहेगी, क्या प्रजा वत्सल। चौथे ने पता लगाया कि वो उदार हृदय के हैं, गुणग्राही हैं। हमारे राजा में अगर दुश्मन में भी गुण है तो उस गुण की एवेज में अपनी दुश्मनी को भूल जाते हैं। अगर किसी ने उनके साथ बुरा किया और उस बंदे में कोई खासियत है, कोई काबिलियत है, और उस काबिलियत का जैसे ही पता चलता है दुश्मनी भुला देते। इतने उदार हृदय हैं वो, क्योंकि वो गुणग्राही हैं। वो विशेषताओं को भांपने वाले, जांचने वाले, परखने वाले, समझने वाले, महसूस करने वाले। जब उनके करेक्टर की बात आई, देखो देखो करेक्टर कैसा है, तो एक लाइन के अंदर उस करेक्टर की परिभाषा बोली, ना पीठ पाई अरिवृंद ने कभी, ना पीठ पाई अरिवृंद ने कभी, ना वक्ष देखा पर नार का कभी।
कि हमारे राजा सिद्धार्थ की विशेषता है, ना पीठ पाई अरिवृंद ने कभी, दुश्मनों ने कभी उनकी पीठ नहीं देखी और औरतों ने कभी उनकी छाती नहीं देखी। ये करेक्टर है उनका, ये चरित्र है उनका। किसी परनार ने कभी उनका वक्ष स्थल नहीं देखा और दुश्मन ने कभी उनकी पीठ नहीं देखी। वीर भी इतने हैं, चरित्रवान भी इतने हैं। जब इन सभी विशेषताओं का पिटारा जब खुलने लगा राजा चेटक के सामने, ओए होए होए, दिल दिल गुदगुदाने लगा और त्रिशला के नसीब को सराहने लगा। क्या आप किस इंसान को पसंद किया है? वास्तव में अपनी बहन की पसंद पर दिल आ गया। तो मैं आपको इसके बीच में रोक करके कुछ संदेश देना चाहता हूं, महसूस कीजिए। आचार्य सोमदेव सुरीश्वर जी महाराज ने नीति वाक्य अमृत नाम का एक ग्रंथ लिखा है। यह हम सबके लिए समझने वाला है। उसके अंदर एक नीति वाक्य है उनका, वहां लिखा है, धर्म फलम अनुभव तोपी अधर्म अनुष्ठानम अनात्ममग्नस्य। इसका हिंदी अर्थ कर देता हूं। धर्म फलम अनुभव तोपी अधर्म अनुष्ठानम अनात्ममग्नस्य, यानी हमें पता है कि धर्म का ये फल है, धर्म के फल का अनुभव करने के बावजूद भी धर्म फलम अनुभव तोपी, धर्म फल का अनुभव करने के बाद भी अधर्म अनुष्ठानम अनात्म मग्नस्य, फिर भी व्यक्ति अधर्म के काम कर रहा है। धर्म के फल का अनुभव करने के बाद भी व्यक्ति अधर्म में इंटरेस्टेड है। है ना आश्चर्य?
हमें जो आंखों में देखने की ताकत मिली है, हमको जो ये निरोग शरीर मिला है, हमको मनपसंद दौलत मिली है, अच्छा घर और घराना, अच्छा कुल और खानदान मिला है, ये किसका फल है? किसका फल है ये? ये धर्म का फल है ना। धर्मयुक्त पुण्य का ही तो फल है, क्योंकि धर्म या तो निर्जरा में काम आता है या पुण्य में काम आता है, ये तो आप भी समझते हो। निर्जरा कर्म की निर्जरा करते हैं धर्म के द्वारा, धर्म कभी खाली नहीं जाता, या तो वो निर्जरा करेगा या वो पुण्य करेगा, पुण्य का बंद करता है। ये जितना भी तुम्हें कुछ भी मिला है, यहां तक कि तुम्हें जो जन्म मिला है सुरक्षित, ये भी किसी धर्म का ही फल होगा। नहीं तो पता नहीं कितने बच्चे पेट में ही मर जाते, कितनी माताएं जन्म देते वक्त खुद मर जाती है। अगर हमारा सुरक्षित जन्म हुआ है, अगर आज हम सुरक्षित हैं, तो ये किसका फल है? ये तो बत, बतला दो, किसका फल है? किसका फल मानते हो आप? धर्म का ही ना। लेकिन धर्म का फल अनुभव होने के बाद भी आदमी अधर्म में क्यों लगा हुआ है? ये कभी आपने नहीं सोचा, ये कभी आपने विचार नहीं किया कि जो चीज मुझे पद की ताकत है, धन की ताकत है, शरीर की ताकत है, जो भी मेरा रुतबा है, जो भी मेरा सम्मान है, ये सब धर्म की बदौलत, लेकिन मैं काम तो अधर्म के कर रहा हूं। आपका, आपकी समाज में अगर जो इज्जत है, ये मत सोचना ये इज्जत मैंने कमाई है। इस इज्जत को पाने के लिए पता नहीं आपने कितनों की इज्जत की होगी, कितने जन्मों में कितनों का सम्मान किया होगा, तब जाकर के आपको ये सम्मान मिला है। फिर भी हम किसी का अपमान करने में भी इतने इंटरेस्टेड हो जाते हैं। हमें अपनी प्रशंसा, कोई हमारी प्रशंसा करता है, ये धर्म का फल है, लेकिन फिर भी हम किसी की बुराई करने में इतने इंटरेस्टेड है। ये आश्चर्य है। सोमदेव सुरीश्वर जी महाराज इस नीति वाक्य में क्या गजब ढा रहे हैं। मैं गदगद हो गया जब उनका ये नीति वाक्य पढ़ा कि हमें जो सब कुछ मिला है धर्म की बदौलत मिला है, लेकिन फिर भी धर्म में इंटरेस्ट क्यों नहीं है?
धर्म करने में हम कितने आनाकानी करते हैं, कितने बहाने खोजते हैं हम लोग, जबकि मालूम है जो भी कुछ मिला है धर्म की बदौलत मिला है। अगर आपकी थाली में 36 प्रकार के पकवान है ना, ये मत समझना कि ये मैंने अपनी मेहनत से कमाया है, मेरे इसी जन्म का फल है। नहीं, वो जो भरी हुई थाली है ना, वो किसी न किसी पुण्य का प्रतीक है कि तुमने कभी किसी की थाली में डाला हुआ था, वही भोजन तुम्हें लौट कर आया है। तो कभी तुम सोचते जब 36 प्रकार के पकवान खाते हो, लजीज भोजन खाते हो, कभी तुम्हारे दिल में आता है कि जैसा भोजन मैं कर रहा हूं ऐसा भोजन मैं किसी और को भी कराऊं? जब समाज का भोजन बनता है ना, तो ये मैंने देखा हुआ है कि अतिथि जो समाज के पैसे देने वाले लोग आते हैं उनका भोजन अलग बनाया जाता है, और जो लंगर में जो गरीबों को भोजन खिलवाया जाता है उसका भोजन अलग ढंग का बनवाया जाता है। कभी भी चेक कर लेना आप। एक बार, मैं नाम नहीं बताता कहीं पर, कि भंडारा लगा था आम जनता के लिए, तो कहा कि भंडारे में आप दर्शन देना, तो हम दर्शन देने चले गए। तो वो कुछ जो बना हुआ था वो देने लगे, तो एक हलवा बांट रहे थे, तो देने वाले को कहा रुक जरा, अंदर जो हलवा है वो देना। मैं बोला क्या मतलब? ये रहने दो, ये नहीं देना, अंदर देसी घी का हलवा है। तो मैं बोला ये कौन से? मैं कहा जी मिलावटी घी का हलवा है। तो हम बोले हम तो यही लेंगे, क्योंकि हमने तो Mangalpath इसको सुनाया है। नहीं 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 जी। अरे मैं बोला यार कमाल है, तुमने हलवे में भी फर्क कर दिया। उन्होंने कहा जी मेहमान आए हुए हैं ना जी, ऊंचे ऊंचे, उनके लिए हलवा अलग बनाया है, आम जनता का हलवा अलग है। कितना ऐसा भेदभाव तुम्हारे साथ हो तो कैसा लगेगा? और ये हम करते हैं, करते हैं हम। चेक किया करो।
ये विचार करना चाहिए हमें कि भोजन में भी इतना फर्क, गरीबों को खिलाना तो ऐसा खिला दो। और मैंने, आपने सुना भी होगा जब नए साल के भव के अंदर क्या कल्पना थी कि एक भोजन भगवान को खिलाया जाता है, एक भोजन भूखे को खिलाया जाता है। मानसिकता के ही तो फर्क है। जब हम भगवान के भाव से किसी को भोजन कराते हैं तो वो भगवान बनता है, और जो भूखे को भोजन कराता है वो कभी ना कभी भूखे को खिलाने के बावजूद भी भूखा ही रह सकता है। महापुण्य की उपार्जन, उससे तीर्थंकर गोत का बंद नहीं हो सकता है। तो आप ये देखिए, कभी भी तुम जब 36 प्रकार का पकवान खाते हो, कभी मन में आया कि नहीं आज मैं किसी झोपड़ी वाले को भी यही भोजन कराऊंगा, वहीं जाऊंगा, वहीं खिला करके आऊंगा। मैं एक संस्मरण पढ़ रहा था जो एक इटली के अंदर गया था, वहां पर एक वेनिस नाम की सिटी है, तो वहां पर जो बड़े-बड़े होटल होते हैं, तो वहां पर एक जो इंडिया से गया था, jain था, तो उसने कहा कि महाराज मैंने वहां बड़ा गजब देखा एक, कि वहां एक कॉफी मिलती है तो वॉल कॉफी भी है वहां, वॉल कॉफी, दीवार कॉफी। दीवार कॉफी, तो वो सोचने लगे यार वॉल, यहां वॉल कॉफी की व्यवस्था है। तो अंदर पहुंच गया कि वॉल कॉफी, तो वहां क्या देखता है कि दो बंदे आते हैं और दो कॉफी ऑर्डर, दो कॉफी ऑर्डर करी और तीन कॉफी का पेमेंट किया। कईयों ने चार कॉफी ऑर्डर करी, पांच कॉफी का पेमेंट किया। तो वो समझा नहीं है ये मामला क्या है। वो सोचा कि यार अनजान शहर है, पहली बार आए हैं तो देखते हैं कि क्या बात है। तो बैठा रहा, उसे कुछ समझ में नहीं आया। तो उसने वेटर से पूछा, यार ये वॉल कॉफी क्या है? बंदे ने चार कॉफी ऑर्डर करी, पांच कॉफी का पेमेंट दिया। कहा कि उनने पांच कॉफी पीने के बाद एक कॉफी फालतू ऑर्डर इसलिए करी कि कोई गरीब आदमी इधर से आए तो वो कॉफी उसके नाम की रहेगी, वो वॉल कॉफी है, यानी उसको हम देखते नहीं है, उनको हम पहचानते नहीं है, लेकिन हम पेमेंट पांच कॉफी का इसलिए किया कि हमारी तरफ से एक कॉफी उस गरीब को पिला देना जो इस कॉफी का पेमेंट नहीं कर सकता। तब वो मतलब विदेशों के अंदर भी ये, ये संस्कृति क्या हमारे पास है? ये विचार कीजिएगा आप। तुम्हें जो सम्मान मिल रहा है, ये सम्मान दिया हुआ है इसलिए मिल रहा है। अगर आज तुम अपमान कर रहे हो तो ये क्या बोला कि धर्म फलम अनुभव तोपी अधर्म अनुष्ठानम अनात्म मग्नस्य। क्या बोला है कि या तो तुम्हें आत्मा पर भरोसा ही नहीं है, धर्म पर भरोसा, क्योंकि जिसे आत्मा पर भरोसा नहीं है उसे धर्म पर भी भरोसा नहीं हो सकता, और जिसे आत्मा पर भरोसा है वो धर्म पर भरोसा अवश्य करता है। तो मेरे बंधुओं, एक चीज जरूर याद रखना, भगवान महावीर की आत्मा जिस आंगन में उतरने वाली है, जिस कोख में आने वाली है और जिसको माँ बाप बनाने वाली है, वो माँ बाप कितने गजब के हैं। उसके मूल में क्या है? वो नजारा जो था, वो कल का जो नजारा मैंने सुनाया था, उसके अंदर क्या था? क्या था? दया, करुणा। आपको बताऊं एक रहस्य, हरियाणा में एक गांव है जहां 36 कौम है, लेकिन जब जनगणना की जाती है तो ये लिखवाया जाता है पूरा का पूरा गांव jain है। है वहां 36 कौम, 36 कौम अपने नाम के आगे jain लिखती है, jain. जबकि 36 कौम में आप समझ जाओ ना, हर कौम आ गई, लेकिन हर कोई वहां पर अपना कोई गोत नहीं लिखता, हर कोई वहां jain लिखता है। और उस मिट्टी से, उस आंगन से, उस गांव से तकरीबन 4 दर्जन साधु साध्वी बने और कोई jain नहीं, कोई उसी गांव से। उस गांव का नाम बड़ौदा गांव, जहां पर महाप्राण मुनि माया राम जी महाराज हुए, जिनकी इतनी बड़ी विरासत चल रही है, जिसमें संघ शास्ता सुदर्शन लाल जी महाराज, माया राम जी महाराज में तो हमारे सभी साधु साध्वी समाहित हैं। मतलब आप ये देखिए, उस गांव से तकरीबन 45 और 48 के बीच में साधु और साध्वी बने हैं। मायाराम जी महाराज क्या पुण्यवान थे वो। वैसे तो वो जाट घराने से थे, चौधरी घराने से थे, और क्या पुण्यवानी चमकी है। उनको कंठ कोकिला भी कहते थे, jain कोकिला भी कहते थे, और उनकी वास्तव में गजब की पुण्यवानी रही है, गजब की पुण्यवानी रही है, और जाट परिवार से थे।
वहां के किसान इतने, अब तो वहां ट्रैक्टर ट्रॉली आ गए, लेकिन ऐसा भी समय था अगर कोई किसान हल बहा रहा है और कोई कीड़ियों का बिल निकला हुआ है तो उस बिल के ऊपर से हल नहीं चलाते थे, वो हल को उठा करके चलाते थे, उस हिस्से को नहीं चलाते थे। जितना भी वो विवेक कर सकते थे विवेक करते थे। ये किसने प्रेरणा दी? मुनि माया राम ने दी। चारित्र चूड़ामणि, संयम सुमेरु, ये उनके साथ सम्मान के प्रतीक रहे हैं। उन्होंने यही भरा कि जितनी दया पालोगे, जितनी तुम धर्म करोगे, उतना ही तुम्हें फल मिलेगा। इतना कहता हूं, हमारे पास तुम्हारे पास चाहे स्वास्थ्य का सुख है, चाहे नजरों का सुख है, चाहे खाने पीने का सुख है, जितने भी सुख हैं उन सभी सुखों के पीछे अगर किसी का हाथ है तो किसका? तुम्हारी पुण्यवानी का, तुम्हारे धर्म का हाथ है। इसलिए कहता हूं कि सौ काम छोड़कर धर्म करना मत छोड़ना कभी, क्योंकि अगर तुम कुछ पाना चाहते हो, मैंने एक दो लाइनें पढ़ी थी, एक शायर ने कही थी, अगर मंजूर धन रक्षा तो धनवानो बनो दानी। क्या बोला? अगर मंजूर धन रक्षा तो धनवानो बनो दानी, कुएं से जल जो ना निकला तो सड़ जाएगा सब पानी। कुएं से जल जो ना निकला तो सड़ जाएगा। आप ये देखिए, आपको पैसों की एफडी बनाने पे भरोसा है या दान करने पे भरोसा है? जरा बताना जरा। एफडी बहुत बनवाते हो आप, जमा बहुत करवाते हो, जबकि ये नहीं पता कि इसका उपयोग कर भी पाओगे या नहीं कर पाओगे। जिसके लिए भी जमा किया है वो भी उसका उपयोग कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। तुम्हें जितना भी धन मिला है ये दान से मिला है, ऐसे नहीं मिला है। लेकिन अपने ऊपर तो खर्च कितनी दिल जान से करते हैं, अपनी शान शौकत बढ़ाने के लिए, यानी ये सब पाप, पाप के लिए खर्च करने के लिए धर्म है, धन है आपके पास। पाप में खर्च करने के लिए समय है आपके पास। आप होटलों में चले जाओगे, मस्तियों के स्थानों पे चले जाओगे, झूठ बोलने पाप करने वाले स्थानों पर बड़ी रुचि के साथ चले जाओगे, लेकिन जहां धर्म करने का मौका मिले वहां नहीं। जबकि ये आपको यही संदेश देना चाहता हूं, हमारे पास जितना भी सुख है वो धर्म के द्वारा मिला हुआ है। धर्म का एहसान है आप लोगों के ऊपर।
तो जो चीज जिस चीज से मिली है तो उसमें भी तो इन्वेस्ट करना समझदारी है या नहीं? जिस कंपनी से तुमको प्रॉफिट होता अपना पैसा वही तो इन्वेस्ट करते हो आप। तो आपने कभी धर्म में इन्वेस्ट करना सीखा है? ये विचारनीय प्रश्न है। तो प्रभु महावीर के जीवन से मुझे मिलता है कि जब मैं राजा सिद्धार्थ की विशेषता और त्रिशला राजकुमारी की जब विशेषता को जब देखा तो, तो सोचता ही रह गया, क्या बात है। और मैं दो तीन बातें कहकर थोड़ा सा चरित्र में खिसकता हूं। मुझे लगता है जितने भी आप लोग बैठे हैं, आम इंसानों में, अधिकतर आम इंसानों में तीन चीजों को पाने की बड़ी लालसा है। तीन चीजें। पहली, मेरा नाम ऊंचा हो, मेरा नाम सब जाने, यानी सभी मेरे नाम की चर्चा करें, मेरा नाम ऊंचा होना चाहिए, नाम का डंका बजना चाहिए, मेरी पहचान सभी के दिलों तक जानी चाहिए। और ये बीमारी तुम्हारे में नहीं, कभी-कभी संतों में भी आ जाती है। नहीं, चाहे मुझे अपना नाम करने के लिए कुछ भी करना पड़े, लोग हाथ बांध के मेरे सामने खड़े रहे, मैं कुछ ऐसे चमत्कार पैदा कर दूं या ऐसी चीज पैदा कर दूं कि लोग मेरे पास आने को मजबूर हो जाए। जबकि ये नहीं मालूम कि तू कुछ भी कर रहा है, जो भी तू कुछ कर रहा है, लोग तेरी जो इज्जत कर रहे हैं, तूने धर्म के, धर्म से इज्जत पाई है और इज्जत पाने के लिए तू जो तू अधर्म का रास्ता अपना रहा है, ये हमारी सबसे बड़ी भूल हो जाती है कभी-कभी, कहीं ना कहीं, क्योंकि नाम की इच्छा कहीं ना कहीं अभिमान से पैदा होती है और अभिमान पाप का रास्ता है, हमें अधर्म की तरफ लेकर के जाता है, धर्म की तरफ लेकर के नहीं जाता है। तो नाम ऊंचा होना चाहिए। आप लोग दूसरा फोकस करते हैं, यार पोशाक ऊंची होनी चाहिए, है ना, ड्रेस, ड्रेस कोड पे बड़ा काम करते हो आप। कभी भी देखना कितनी ड्रेस, नई ड्रेस आ जाती है, नया उसका लुक आ जाता है, एकदम पसंद करते हैं ड्रेस। जब भी आप किसी पार्टी में जाते हो ना, मैं कभी-कभी देखता हूं तुम घर में कुछ और होते हो, लेकिन मार्केट में आते तुम कुछ और होते हो। मैं ड्रेस कोड ही चेंज हो जाता बंदे का। मैं कहीं ना कहीं तुम अपना और दूस-, तीसरी ख्वाहिश होती मेरे मकान बहुत बड़ा होना चाहिए, ऊंचा भी होना चाहिए, बड़ा भी होना चाहिए, शान शौकत होनी चाहिए। मकान को देख करके लोग कहे कि क्या यार गजब का मकान बनाया है, है ना। तीन ख्वाहिशें मुझे लगता है ये चीजें रहती हैं। दान भी इसलिए देते कि मेरा नाम होना चाहिए, है ना। पोशाक के ऊपर काम करते हो, मकान के ऊपर काम करते हो, लेकिन आप एक तीन चीजों की असलियत भूल गए। आपका चाहे नाम कितना भी अच्छा हो, जिस दिन नाम के आगे लेट शब्द आ जाएगा ना, L A T E, late, late इसलिए कहते हैं लेट गए। हाँ, ये अगर तुम लोग कहते हैं लेट का मतलब स्वर्गीय होता है, मैं नहीं नहीं नहीं, जो हमेशा के लिए लेट, लेट गया जो, जिस दिन आपके नाम के आगे स्वर्गीय शब्द लग जाएगा, अब बताओ ये नाम कितना भी ऊंचा तुमने नाम किया हो रही है, या जहां लेट शब्द आ गया, जहां स्वर्गीय शब्द आ गया, हो गया ना काम खत्म। और तुम चाहे कितनी भी बढ़िया पोशाक पहनो, आखिरी पोशाक बताओ ना, वही कफन जिसमें जेब तक भी नहीं। अब तो यार तुम्हारे यहाँ जेब ही जेब है, पहले इतनी जेब नहीं हुआ करती थी, क्योंकि पहले पोशाक ही ऐसी होती थी, ज्यादा जेब होती ही नहीं थी, कि मालूम था जेब एक ना एक दिन। लेकिन अब इतनी जेबें कर रहे हो आप, इतनी जेबें लगा रखी है, चाहे कितनी भी जेब लगा लो भैया, जब आखिरी वस्त्र होगा ना आपका, आखिरी वस्त्र, उसमें कोई जेब नहीं होगी और उसमें कोई कलर नहीं होगा, वो कफन कैसा होगा? हाँ, आखिरी में तुम भी साधु बनने वाले हो, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। इसलिए हमको यही कपड़ा दिया गया, मैं कहा अपने कफन को याद रख, तुम चाहे, और मैं कभी-कभी लगता हूं चाहे कुछ भी कहो, तुम चाहे कितनी बढ़िया ड्रेस पहनो, भाई सच बताऊं मुझे अपनी ड्रेस इतनी प्यारी लगती है। तुम्हें तो ये भी चक्कर रहता आज ये पहननी है, आज ये पहननी है, आज ये पहननी है, अपन का ये झंझट है ही नहीं, एक ही ड्रेस है भैया, आनंद आता है। पर लेकिन कुछ भी कहो, कितनी पहनो, आखिर में यही आएगी, हाँ यही, यही ड्रेस। और बताऊं, मकान चाहे कितना भी बड़ा हो, लेकिन एक ऐसी जगह पहुंच जाओगे, तुम्हारी ये छह फुट की बॉडी भी एक हंडिया में आ जाएगी, एक लुटिया में। लुटिया डूब गई ना, लुटिया, समझ गए ना? उस ये हमारा इतनी बॉडी का कलेवर किस में आ जाएगा? एक मटकी में आ जाएगा, ऊपर से लाल कपड़ा। लो जी, मरने के बाद आपको उस मटकी में बंद कर देंगे और घर में भी नहीं रखेंगे। ए, निकल और नदी को जाओ, बाय, लो हो गयो काम, कर लो जी। या तो मुट्ठी भर राख या जमीन में दफन हो जाओगे, वही जगह हमारी। फिर भी आदमी पागल हुए जा रहा है। इसलिए कह रहा हूं कि धर्म से कुछ अगर कुछ इसको रिटर्न करना चाहते हो या रिवाइज करना चाहते हो या इसको दोबारा पाना चाहते हो तो धर्म के ही रास्ते पे आना होगा। मेरे कहने का भाव यह है कि रिश्ता सिंहभद्र रिश्ता लेकर के पहुंचा है, शगुन लेकर के पहुंचा है और रिश्ता मंजूर हुआ, धूमधाम से विवाह हुआ, बारात आई है वैशाली नगरी के अंदर और वहां विवाह होता है और राजा सिद्धार्थ के साथ जुड़ी है त्रिशला राजकुमारी, बन गई है त्रिशला महारानी, बनकर आई है महारानी कुंडलपुर में। वैशाली नगरी को छोड़कर एक छोटे से कुंडलपुर में आई है त्रिशला। तो नंदीवर्धन पहले पैदा हुए, फिर बहन पैदा हुई। ये दो पुत्रों की प्राप्ति हुई, पुत्र और पुत्री की प्राप्ति हुई। मां का दर्जा भी मिल गया है। जीवन आगे गतिमान है, जीवन आगे खिसकने लगा। प्रथम बार माता पिता बनने पर, दूसरी बार भी माता पिता बनने पर खुशियां मनाई गई, पूरे कुंडलपुर में खुशियां बस मनाई गई, बसाई गई, पूरी नगरी सजाई गई। लेकिन अभी उस गोद को किसी ऐसी शख्सियत का इंतजार है, क्योंकि नंदीवर्धन का नाम भी महावीर की वजह से ही आया है, नहीं तो त्रिशला को कौन जानता रे, राजा सिद्धार्थ को कौन जानता, पता नहीं कितने माता पिता बने हैं, लेकिन उनका हिसाब किताब कौन रखता रे। राजा सिद्धार्थ को भी कोई जानता है, त्रिशला मां को भी कोई जानता है। तो मैं सोचता हूं कि कितनी पुण्यवानी होगी उनकी कि उनकी कोख में एक ऐसा जीव आने वाला है जो उनकी महिमा को बढ़ाने वाला है।
और अब आगे हम चलें तो कल तक का हम इंतजार करते हैं, क्योंकि कल ऐसा वातावरण चाहता हूं अगर आप लोग, क्योंकि यूट्यूब पर सुनने वाले भी कई हैं, क्योंकि महावीर का भी जन्म तो होना बाकी है, अभी तो महावीर का ऊपर से, क्योंकि जन्म कल्याणक से पहले चवन कल्याणक है, वहां से ट्रांसफर होने वाले हैं। ये दो प्रकार की कथाएं आती हैं, क्योंकि ये कथाएं मैं मिली जुली सुना रहा हूं। एक श्वेतांबर आमनाई से जुड़ी है तो एक दिगंबर आमनाई से भी जुड़ी है। श्वेतांबर आमनाई से एक कथा ये भी जुड़ी हुई है जो वो चलो हम कल करेंगे उसकी चर्चा, लेकिन वो क्या है, कहाँ है, कैसा है, उस बारे में मैं ज्यादा डिटेल में तो नहीं बोल पाऊंगा, प्रमाणिकता के आधार पर भी मैं कुछ ज्यादा बोल नहीं सकता हूं, लेकिन एक व्यवस्था है, उस व्यवस्था के अंतर्गत बोलना पड़ेगा तो बोलूंगा। लेकिन इतना महत्वपूर्ण है कि प्रभु महावीर बनने वाली आत्मा कुछ ना कुछ करिश्मा तो कर ही रही है, कुछ अलग से हो रहा है, क्योंकि आखिरी तीर्थंकर हैं, कुछ अलग से ही हो रहा है। और ये भी जो घटना है ये 23 तीर्थंकरों के साथ नहीं हुई, जो घटना भगवान महावीर की आत्मा के साथ हुई, उसका भी कनेक्शन कहीं ना कहीं वहीं से जोड़ देते हैं, वही मरीचि के भाव से जोड़ देते हैं कि भगवान महावीर की आत्मा ने अगर 27 भव के अंदर देखा जाए तो सबसे ज्यादा उनकी आत्मा ब्राह्मण कुल में ही आई है। अगर तुम पूरा हिसाब किताब भी देखोगे ना तो सबसे ज्यादा भगवान महावीर की आत्मा ब्राह्मण कुल में ही आई है, इसमें भी आने वाली है। पर लेकिन चलो उसका जिक्र हम कल करेंगे, पर लेकिन इतना जरूर कहता हूं कि सोमदेव सुरीश्वर जी की उस नीति वाक्य पर जरूर विचार कीजिएगा कि अपने जीवन को देखिएगा कि जो चीजें मुझे, क्योंकि आप लोग ये लोग कहते हो, कई मेरे उत्तम श्रावक भी हैं, कई कहते हैं कि जब हम कहीं गांव से आए थे तो दो वक्त की रोटी तक नहीं थी, हमने इतनी मेहनत मशक्कत की है, आज इस मुकाम तक पहुंचे हैं। तो मैं तो कहता हूं कि आपसे ज्यादा पुण्यवान तो आपके बच्चे होंगे कि जिनको जमी जमाई, दुकान और मकान सब चीज मिली है, तो उनकी पुण्यवानी तो आपसे भी ज्यादा जबरदस्त होगी। लेकिन उस पुण्यवानी का कनेक्शन भी धर्म से ही जुड़ा हुआ है। इसलिए मैं अपने नौजवानों को कहता हूं कि तुम्हारी जितनी भी शान शौकत है, जितना भी सम्मान है, उसके पीछे धर्म का ही प्रभाव है। इस धर्म को मत छोड़िए, धर्म के साथ जुड़े रहिए, धर्म को आगे रखिए, धर्म को सबसे आगे रखिए, क्योंकि आपके पास जितना धन है वो धर्म के माध्यम से आएगा और फिर धन से भी धर्म कमाया जा सकता है, धन से भी धर्म किया जा सकता है, पुण्य से महापुण्य की उपार्जना की जा सकती है। इन चीजों के ऊपर जरूर आप फोकस कीजिएगा। धन्यवाद।